दोस्तों, आज के टाइम पर एक रेपुटेड कंपनी में जॉब लेना वैसे तो बहुत मुश्किल है और उससे भी दुख की बात यह दोस्तों कि आज इंडिया में 100% में से 30% लोग ऐसे हैं जिनको अवेयरनेस की कमी है, उनको नॉलेज नहीं है और आगे चलकर अगर वो ऑनलाइन जॉब को सर्च करते हैं, जॉब लेने की प्रयास करते हैं तो उनके साथ बहुत बड़ा फ्रॉड होता है। जी हाँ दोस्तों, ये बिल्कुल प्रैक्टिकल बातें हैं। बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है जिनके साथ ऑनलाइन जॉब वो सर्च करते हैं और बाद में उनके साथ फ्रॉड होता है। तो दोस्तों, अगर आप भी किसी ना किसी प्रकार के जॉब को सर्च कर रहे हैं, चाहे तो आप प्राइवेट सेक्टर में या गवर्नमेंट सेक्टर में, किसी भी प्रकार के आप सेक्टर में जॉब को सर्च करें तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। मैं आपसे यहाँ पर एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि पाँच मिनट समय निकालकर आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। मेरा आपसे दावा है कि अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट देखते हैं तो फ्यूचर में आपके साथ किसी भी प्रकार का फ्रॉड नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको पांच ऐसे टेक्निक के बारे में बताने वाला हूं जिसको अगर आप अपने साथ इंप्लीमेंट करते हैं तो फ्यूचर में आपको ऑनलाइन जॉब या इस प्रकार का फ्रॉड नहीं होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को Subscribe करिए, क्योंकि मैं इस तरह के कंटेंट आपके लिए रेगुलर अपलोड करता हूं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो सबसे पहली बात दोस्तों, यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है कि आपने बहुत बार नोटिस किया होगा कि जब भी आप कंपनी में जॉब के लिए अप्लाई करते हैं, किसी एप्लीकेशन से जॉब के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको मेल आता है और मेल पे लिखा होता है ऑफर लेटर कंपनी का होता है और वैसे कंपनी का होता है दोस्तों जिसको आपने कभी अप्लाई ही नहीं किया होगा। तो यहाँ पे दोस्तों आप सोच सकते हैं कि हमने जिस कंपनी को अप्लाई ही नहीं किया है और उस कंपनी का मेरे पास ऑफर लेटर आता है, तो यहाँ पे एक बहुत बड़ी समस्या है, सोचने वाली बात है। जी हाँ दोस्तों, फ्रॉड करने वाले लोग इस तरह का काम करते हैं और वहाँ पे आपके ऑफर लेटर में साफ-साफ लिखा होता है कि हमने आपके प्रोफाइल को शॉर्टलिस्ट किया है, आप यहाँ पे हमारे कंपनी में सिलेक्ट हुए हैं। और सोचिए दोस्तों, वो लोग बिना इंटरव्यू के आपको जॉब ऑफर लेटर दे देते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आपको इस तरह के ईमेल को इग्नोर करना है, आपको उनसे इंटरेक्ट नहीं करना है। अगर आप उनसे इंटरेक्ट करते हो तो आगे चलकर वो आपको इस तरह से कन्विंस करते हैं, आपको सारा कुछ लीगल लगने लगेगा और बाद में आपके साथ वो लोग फ्रॉड कर सकते हैं। दूसरी बात दोस्तों, आपने बहुत सारे ईमेल में देखा होगा कि बहुत सारा स्पेलिंग मिस्टेक होता है। अब देखिए, स्पेलिंग मिस्टेक एक बहुत छोटी समस्या है, लेकिन दोस्तों क्या आप सोच सकते हैं कि एक बहुत बड़ी कंपनी, एक बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजेशन अगर आपको ईमेल करती है, जॉब प्रोवाइड करती है और अगर वहां पे ईमेल का मिस्टेक होता है तो ये एक बहुत बड़ी दुख की घटना है। जी हाँ दोस्तों, आपको पता होगा कि जितने भी बड़े-बड़े ऑर्गेनाइजेशन होते हैं, जितने भी बड़ी-बड़ी कंपनियां होती है, वो अपने लिए एक प्रोफेशनल को हायर करते हैं। उनका काम ही होता है कि सामने वाले को वो लोग मेल करते हैं, मेल में सारा कुछ मेंशन होता है, जो आपका ऑफर लेटर होता है सारा कुछ मेंशन होता है और उनसे अगर गलती हो जाती है तो यहाँ पे एक बहुत बड़ी समस्या है। यानी दोस्तों कहने का मतलब है कि एक रेपुटेड कंपनी, एक ट्रस्टफुल कंपनी कभी भी आपको गलत स्पेलिंग वाला ईमेल नहीं भेजती है। जी हाँ दोस्तों, ये फ्रॉड करने वाले लोगों से होता है। जो लोग फ्रॉड करते हैं, इस तरह के ईमेल्स वगैरह आपको भेजते हैं, उनके साथ स्पेलिंग मिस्टेक हो जाता है। तो यहाँ पे आपको एक साइन मिलता है जिससे दोस्तों आपको ये समझना है कि ये जो ईमेल है बिल्कुल फ्रॉड कर सकती है और आपको उस तरह के ईमेल से बिल्कुल इंटरेक्ट नहीं करना है। तीसरे नंबर पे दोस्तों मैं यहाँ पे आपको बता दूं, अगर आपने नोटिस नहीं किया होगा, जब भी आपको कोई मेल आता है, कंपनी आपको ऑफर लेटर भेजती है, तो जो आपका जो सामने वाला मेल करता है यानी सोर्स जो होता है वो एक बिल्कुल प्रोफेशनल ईमेल आईडी होता है। यानी जिस भी कंपनी के थ्रू आपको मेल आता है उस कंपनी का ईमेल आईडी होता है। मान के चलिए दोस्तों मैं अभिमन्यु हूं और मैं बजाज फाइनेंस कंपनी में काम करता हूं और मैंने आपको यहां पे मेल किया है जॉब के लिए, तो मेरा जो ईमेल आईडी होगा Abhimanyu Kumar at the rate Bajaj finance dot com, इस प्रकार का कुछ ईमेल आईडी होता है। और अगर दोस्तों आपको जी मेल डॉट कॉम या फिर याहू डॉट कॉम इस तरह के ईमेल आईडी से आपको मेल आता है और आपको ऑफर लेटर मिलता है, यानी जॉब के लिए आपको पूछा जाता है, तो वहां पे दोस्तों आपको समझ जाना है कि सामने वाला जो ईमेल आईडी मेरे को किया है, यानी जिन्होंने मेरे को मेल किया है, यहाँ पे बिल्कुल फ्रॉड करने की साजिश हो सकती है। तो इस प्रकार के ईमेल से भी आपको बचना है। चौथे नंबर पर दोस्तों यहाँ पे हम बात करते हैं, बहुत बार आपने देखा होगा कि अगर आप साइन डॉट कॉम, इंडीड या नौकरी डॉट कॉम इन सारे एप्लीकेशन से जॉब के लिए अप्लाई करते हैं तो बहुत सारे कंपनी का आपको मेल आता है। कुछ कंपनी आपको कॉल करती है, कॉल करने के बाद आपको सारा डिटेल बताती है कंपनी के बारे में, आपको कौन से प्रोफाइल पे काम करना है, ये सारा कुछ तो सही है दोस्तों, लेकिन बाद में वो लोग आपको कुछ अमाउंट पे करने बोलते हैं, या तो आपको पेटीएम या अपने बैंक अकाउंट में भेजने बोलते हैं। और ये जो लोग पैसा मांगते हैं वो किस नाम से मांगते हैं, जैसे कि रजिस्ट्रेशन कराना है या ट्रेनिंग फीस है, फॉर्म प्रोसेसिंग कॉस्ट है, सॉफ्टवेयर अपडेट है या इमिग्रेशन सर्विस, इन सारे चीज़ों के नाम पे आपसे पैसा मांगते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आपको एक नेगेटिव साइन यहाँ पे देखने को मिलता है, क्योंकि दोस्तों कभी भी एक रेपुटेड कंपनी आपको जॉब ऑफर करती है तो वहां पे आपसे एक रुपया भी नहीं मांगती है। जी हाँ दोस्तों, मैंने खुद कंपनी में काम किया है और जितने कंपनी में मैंने काम किया है वहां पे मैंने एक रुपया भी पे नहीं किया है। तो आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, अगर कोई कंपनी आपसे पेमेंट करने बोलती है रजिस्ट्रेशन के नाम पे, ट्रेनिंग फी के नाम पे, सॉफ्टवेयर के नाम पे, तो वहां पे उन सारे कंपनियों को आपको टाटा बाय बाय बोल देना है, यानी उनके साथ जुड़कर उनको पेमेंट नहीं करना है, क्योंकि अगर आप उनको एक बार पेमेंट कर देते हो तो वहां पे आपके साथ फ्रॉड हो जाता है और जो आपका पैसा है बिल्कुल वेस्ट हो जाता है। पांचवें नंबर पे दोस्तों यहाँ पे हम बात करते हैं कि बहुत सारी कंपनियां क्या करती है, आपको कॉल करती है या आपको मेल करती है। ज्यादातर ये काम कॉल पे होता है। वो क्या करती है, आपको डॉक्यूमेंट्स मांगती है। जी हाँ दोस्तों, डॉक्यूमेंट्स मांगना उनका हक है। अगर आप किसी कंपनी में काम करते हैं तो सबसे पहले आपको रेज्यूमे भेजना होता है, रेज्यूमे के आधार पे वो आपको शॉर्टलिस्ट करते हैं, फर्दर आपका इंटरव्यू, ये सारा प्रोसेस होता है। लेकिन यहाँ दोस्तों फ्रॉड करने वाले लोग क्या करते हैं, आपको डॉक्यूमेंट्स तो मांगते ही मांगते हैं और साथ ही साथ आपको वो कार्ड डिटेल्स मांगते हैं, बैंक डिटेल्स मांगते हैं, पिन से भी, भी अगर इस प्रकार के कुछ भी चीज़ों को आपसे मांगते हैं तो आपको समझ जाना दोस्तों कि वो आपके साथ फ्रॉड करेंगे। क्योंकि दोस्तों किसी भी कंपनी, किसी भी बैंक, किसी भी क्रेडिट कार्ड, किसी भी लोन कंपनी, किसी का हक नहीं है कि आपसे वो पिन, सीवीवी, कार्ड डिटेल या बैंक डिटेल आपसे मांगेगी। तो वहां पे दोस्तों आपको बिल्कुल ध्यान देना है, इन सारे बातों को आपको अपने दिमाग में रखना है। और जब भी आप जॉब के लिए अप्लाई करते हैं तो ये पांचों बातों को जो मैंने आपको सिखाया है सारा कुछ आप यहाँ पे एक एक करके इंप्लीमेंट करेंगे, तब जाके कंपनी को वेरीफाई करेंगे कि वो जेन्युइन है या नहीं है। अब दोस्तों देखिए, कुछ लोग ऐसे होंगे जो मेरी वीडियो को देख रहे होंगे और हो सकता है फ्यूचर में या फिर पास्ट में उनके साथ कभी फ्रॉड हुआ होगा इस प्रकार का। अब मैं आपको बताता हूं कि अगर आप खुद एक सस्पेक्ट होंगे, यानी आपके साथ इस प्रकार का फ्रॉड हुआ होगा, तो आपको क्या करना है। तो सबसे पहले दोस्तों, अगर फर्दर आप कभी भी फ्यूचर में किसी कंपनी को जॉब के लिए अप्लाई करते हैं तो जब भी आपको ऑफर लेटर आता है तो आप मेरे पांचों बातों को ध्यान से पढ़कर इंप्लीमेंट करेंगे। और आपको एक काम करना है कि स्टडी करना है आपके प्रोफाइल को, जो भी आपको ईमेल आता है उस ईमेल को आपको स्टडी करना है, आपको प्रोफाइल को स्टडी करना है और डुप्लीकेट है या नहीं ये चेक करना है कि कहीं फ्रॉड करने वाले लोगों ने आपको ईमेल किया है, ये सारा कुछ कर लेंगे। और दोस्तों अगर आपको लगता है कि हाँ बिल्कुल फ्रॉड करने वाले लोग मेरे को मेल किए हैं तो आपको एक काम करना होगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, अपने कंसर्न कंपनी को रिपोर्ट करना है। क्योंकि दोस्तों होता क्या है कि जो भी आपके साथ फ्रॉड करता है वो किसी ना किसी कंपनी का रेफरेंस लेके आपके साथ फ्रॉड करने की कोशिश करता है, तो उसी कंपनी को आप रिपोर्ट कर सकते हैं। दूसरा दोस्तों, आप अपने लोकल पुलिस स्टेशन में जाके इसकी रिपोर्ट कर सकते हैं, अपने मेल वगैरह वहां पे दिखा सकते हैं, सारा कुछ आप वहां पे रिपोर्ट कर सकते हैं। तीसरा दोस्तों, आपके नियरेस्ट अगर घर से 100 किलोमीटर 200 किलोमीटर दूर में अगर साइबर क्राइम का डिपार्टमेंट है तो वहां पे भी जाके आप वहां पे रिपोर्ट कर सकते हैं। जो भी आपको मोबाइल नंबर से कॉल आता है, जो भी ईमेल आईडी से आपको मेल आता है, सारा कुछ वहां पे आप दिखाएंगे। और दोस्तों इससे क्या होगा कि जितने भी लोग आपके जैसे होंगे, यानी उन लोग भी जॉब के लिए सर्च कर रहे होंगे, उनके साथ यहाँ पे भलाई का काम होगा। फ्यूचर में उनके साथ किसी भी प्रकार का फ्रॉड नहीं होगा और हम जॉब सीकर्स यानी जो लोग जॉब ढूंढ रहे हैं उस तरह के कम्युनिटी को यहाँ पे बचा पाएंगे। I hope दोस्तों अगर आपको मेरा ये वीडियो बिल्कुल पसंद आएगा तभी आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा। और मैं चाहता हूं दोस्तों कि आप ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए, क्योंकि दोस्तों ये वीडियो मैं अपने लिए नहीं बल्कि आप सभी लोगों के लिए बना रहा हूं, ताकि अगर आप जॉब सर्च करते हैं तो आपके साथ इस प्रकार का प्रॉब्लम ना हो। अगर सच में आपको वीडियो पसंद आओगा, वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर दीजिए, घंटी के बेल को प्रेस कर दीजिए मेरी वीडियो की अपडेट पाने के लिए। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।